संदीप, आज तीसरी सोमवारी है SAWAN के इस पावन महीने की, कहाँ मौजूद है और क्या कुछ तस्वीर आस्था की?
जी, SAWAN की तीसरी सोमवारी आज है और हम RANCHI के ऐतिहासिक पहाड़ी मंदिर के बाहर हैं। आप देख सकते हैं जो सुबह से ही जो SRADHALU हैं वे मंदिर में पहुंच रहे हैं और कह सकते हैं हजारों की संख्या में हर एक सोमवारी को यहाँ पे पूजा अर्चना होती है। खासकर यदि पहाड़ी मंदिर की बात करें तो पहाड़ी मंदिर का एक विशेष महत्व है और लोग आस्था है। यही वजह है कि रात दो बजे के बाद से ही जितने भी SRADHALU हैं वे यहाँ पे पहुँचने लगते हैं। आप देख सकते हैं मुख्य मंदिर का या जो मुख्य दरवाज़ा है जहां से लोगों का एंट्रेंस है, वहीं कई SRADHALU ऐसे हैं जो अब पूजा करके बाहर निकल रहे हैं। आ, कुछ लोग हैं, उनसे भी बात करते हैं। आज आ, SAWAN की तीसरी सोमवारी है और पहाड़ी बाबा का दर्शन के लिए आप लोग आए हैं।
ये पहाड़ी मंदिर में बहुत ही अच्छा दर्शन हुआ। इस ढंग इतना अच्छा सिस्टमेटिक ढंग से लोग संघ से लेकर के प्रशासनिक पदाधिकारी इतना अच्छा सब लोग एक पर एक लगे हुए, एकदम लाइन बाय लाइन लोगों को भेज रहे हैं और अच्छा तरह से पूजा लोग करके आ रहे हैं। और बाबा से मांगे कि लोग एकदम jharkhand खुशहाल रहे, अच्छा रहे, सब लोग मस्त रहे और BOOL BUM का नारा लगाते रहे।
मैडम, SAWAN की तीसरी सोमवारी है, आप लोगों ने पूजा कर लिया,
बहुत अच्छा लगा, लगता है बार बार बाबा के दरबार हम आए और हमेशा आते रहे, बाबा के हमारे पर कृपा बने रहे।
आ, क्या कहेंगे?
बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा से पूजा किए हम लोग, बहुत अच्छा लगा। व्यवस्था यहाँ का बहुत अच्छा है।
कुछ लोग और भी हैं, उनसे भी बात करते हैं। आप पूजा करने के बाद लोग सेल्फी भी यहाँ ले रहे हैं। मैडम, पूजा कर लिया आप?
हाँ, कर लिए।
किस तरह का यदि इस मंदिर की बात करें तो काफी ऊंची पहाड़ी पर अवस्थित है भोले बाबा विराजमान।
हाँ, लेकिन हाँ ऊंची पहाड़ी पर है, लेकिन थोड़ा सा अभी मतलब फर्क नहीं पड़ा। हम लोग इतनी ऊंची पहाड़ी पर चढ़ गए तो बहुत ही मतलब आराम से ही चढ़े और आराम से ही उतर भी गए। बहुत अच्छा।
SAWAN में यदि सोमवारी की बात करें तो कितना महत्व है सोमवारी?
SAWAN में सोमवारी का तो महत्व बहुत ज़्यादा है। लगभग लगभग औरत क्या सारे जेंट्स लोग भी, बहुत सारे जेंट्स लोग भी सारे करते हैं। और भगवान की पूजा तो करनी ही चाहिए, SAWAN हो या सोमवार हो, हर दिन ही यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा भीड़ लगा ही रहता है। तो।
आ, SAWAN में एक विशेष महत्व होता है यदि भोले बाबा के दर्शन के लिए बात करें तो, क्योंकि लोग काफी आस्था है इस पहाड़ी मंदिर पे लोग।
हाँ, क्योंकि एक तो भोलेनाथ का पसंदीदा दिन है सोमवार और खास करके उनका पसंदीदा महीना है SAWAN, इसलिए ज़्यादातर SAWAN में सोमवार के दिन भगवान का पूजा करते हैं लोग और अपनी मनोकामना को बोलते हैं कि पूरा करे और भगवान सबका करते भी हैं, इसीलिए तो सबका आस्था है।
हाँ, तो SAWAN में एक विशेष महत्व होता है सोमवारी का। आप देख सकते हैं जो मंदिर है पहाड़ी मंदिर, वहाँ पे जो लोगों का जो भीड़ होता है, हर एक सोमवारी को इसी तरह की भीड़ यहाँ पे देखने को मिलती है। पहाड़ी मंदिर तक जितने भी रास्ते पहुँचते हैं सभी में इसी तरह आप देख सकते हैं जो कतारबद्ध तरीके से जो लोग हैं, श्रद्धालु हैं, वे पहुंच रहे हैं और भोले बाबा में जलाभिषेक करने के लिए मंदिर में प्रवेश कर रहे हैं। आपको भी आपने टीवी चैनल के माध्यम से हम भोले बाबा का दर्शन कराते हैं और यही मुख्य रास्ता है जहां से जितने भी जो श्रद्धालु हैं वे मंदिर प्रांगण में प्रवेश करते हैं। और क्योंकि यदि भोले बाबा की बात करें तो भोले बाबा पहाड़ी में मंदिर जो ऊपर मुख्य मंदिर है वो पहाड़ी में अवस्थित है। यही वजह है कि लगभग तीन सौ से ऊपर जो सीढ़ियां हैं वह चढ़कर जो श्रद्धालु हैं वे ऊपर मुख्य मंदिर तक पहुंचते हैं और बाबा भोलेनाथ पे जलाभिषेक करते हैं। SAWAN का पावन महीना है और इस महीने की एक विशेष महत्व होती है। यही वजह है कि जो श्रद्धालु हैं दूर दराज से यहाँ पहुँचते हैं, क्योंकि यदि पहाड़ी मंदिर की बात करें तो इस मंदिर की एक अलग ही महत्ता है। यही वजह है कि जो यहाँ पे भीड़ होती है वह काफ़ी देखने को मिलती है। आप देख सकते हैं जितने भी श्रद्धालु हैं वे अपनी कतार का इंतज़ार कर रहे हैं और यहाँ पे पूजा अर्चना कर रहे हैं। मंदिर का यह निचला हिस्सा है जहाँ पे एक अलग से शिवलिंग लगा हुआ है और लोग यहीं से जलाभिषेक करते हैं। आप देख सकते हैं भीड़ अधिक होने की वजह से यहाँ भी अर्धा सिस्टम लगाया गया है और जो लोग हैं वे इसी अर्घे के माध्यम से जलाभिषेक भोलेनाथ पे कर रहे हैं। दूसरी ओर आपको दिखलाना चाहेंगे जो श्रद्धालु हैं वे अब जो मुख्य मंदिर है ऊपर पहाड़ी पे जो अवस्थित है वहां से लोग धीरे धीरे पूजा करके अब नीचे की ओर बढ़ रहे हैं और प्रशासन की ओर से भी पूरी व्यवस्था की गई है ताकि भीड़ में किसी तरह की किसी को दिक्कत ना हो और लोग कतारबद्ध तरीके से पूजा अर्चना करने के बाद यहां से निकल सके। यही वजह है कि हर एक सोमवारी को यहाँ पे विशेष तौर पे तैयारी होती है, चाहे जिला पुलिस की बात करें या अन्य बलों की, हर एक की डिप्यूटेशन यहाँ पे होती है। खुद जो सुखदेव नगर थाना प्रभारी हैं ममता कुमारी, वे भी यहाँ पे मौजूद हैं और कहीं ना कहीं लोगों को भीड़ में दिक्कत ना हो और इसी को लेके पूरी माकूल व्यवस्था की गई है। कुछ श्रद्धालुओं से भी बात करेंगे और जानेंगे SAWAN का कितना महत्व है, क्योंकि SAWAN की सोमवारी में खासकर काफ़ी भीड़ होती है पहाड़ी मंदिर में। आज सोमवार का दिन है और कितना महत्व है SAWAN में?
बहुत महत्व है, बाबा भोले बाबा बहुत कृपा है, तभी इतना भीड़ है। कोरोना काल का भी समय खत्म हो गया। इसी बाबा का आशीर्वाद से या बाबा का ही जीवन से ही सब कुछ है सब।
आप देख रहे हैं बाबा भोलेनाथ पे लोगों की आस्था है, यही वजह है कि लोग यहाँ दूर दराज से ही पहुंचते हैं। आ, आप कहाँ से आए हैं? आ, कई लोग ऐसे हैं जो सिर्फ RANCHI नहीं दूर दराज से भी यहाँ पे पहुंचते हैं पूजा अर्चना के लिए, क्योंकि यदि पहाड़ी बाबा की बात करें तो लोगों का काफी आस्था इस मंदिर को लेके है। यही वजह है कि हमेशा सालों भर यहाँ भीड़ देखने को मिलती है, सिर्फ SAWAN में ही नहीं। और जो लोग हैं देख सकते हैं जो यही मुख्य रास्ता है जहां से सीढ़ियां स्टार्ट होती है, क्योंकि भोलेनाथ पहाड़ी पे विराजमान है और लगभग तीन सौ से ऊपर सीढ़ियां चढ़कर जो SRADHALU हैं वे पहुंचते हैं ऊपर मुख्य मंदिर में और बाबा पे जलाभिषेक करते हैं।
जी।
आ, कुछ लोग और भी हैं जो पूजा करके वापिस आ रही हैं, तो उनसे भी बात करते हैं। आ, मैडम, आ, कितना यदि पहाड़ी मंदिर की बात करें तो कब से आप आ रहे हैं,
मुझे आते हुए तो काफ़ी साल, बीस पच्चीस साल से मैं आ रही हूँ।
कितना आस्था है इस मंदिर के लिए?
बहुत ज़्यादा आस्था है।
आ, कैसे यदि लगभग तीन सौ से ऊपर सीढ़ियां हैं, आ, कैसे चढ़ जाती हैं आप?